आपने मार्केट में इस्तेमाल होने वाले इन बड़े-बड़े जनरेटर्स को तो ज़रूर देखा होगा, लेकिन मैं अभी आपको दुनिया का सबसे छोटा जनरेटर दिखाने वाला हूं, जिसके मदद से हम लोग अभी 220 वोल्ट भी पैदा करेंगे और इस बल्ब को भी जलाकर दिखलाएंगे। आप कहोगे कि कहीं मैं इस मोटर की तो बात नहीं कर रहा, नहीं, इस मोटर को आप घुमाओगे, अगर ये जो डीसी मोटर होता है जो कि मुश्किल से 2 4 5 वोल्ट पैदा करता है, इसको घुमाने से भी, और यहाँ पर आप एलईडी बल्ब जोड़ दोगे तो छोटा सा बल्ब जो होता है वो जल जाता है। ये डीसी वोल्ट का मोटर होता है, इसको घुमाने से भी यहाँ से बिजली पैदा होता है। लेकिन इसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं बात कर रहा हूँ सच में एक ac generator, generator की, जो कि एसी बल्ब को जलाएगा। ये 220 वोल्ट वाला बल्ब है ना, इसको जलाएगा। चलिए, सिंक्रोनस मोटर उसका नाम है, जिसका Buying Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में भी दे दिया हूँ। अच्छा, और एक चीज़, इसका दाम 100 रुपये से भी कम है। अच्छा चलिए, यही है वो एक मोटर, ठीक। अच्छा चलिए, इसी के मदद से अभी मैं आपको इस बल्ब को जला करके दिखलाऊंगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि हमारे पास ये जो तार है, जिससे कि ये पूरी तरीके से कनेक्टेड है, इसको हम लोग इसमें जोड़ लेते हैं। तो देखिए, हमने इस तरीके से कनेक्शन कर लिया है, ठीक है। और ये तार यहाँ पर इस तरीके से मौजूद है, बल्ब से ये तार निकला यहाँ पर है, और ये तार इस सिंक्रोनस जो मोटर है इसका दोनों तार इस दोनों में कनेक्टेड है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, इस मोटर को इस तरीके से घुमाऊंगा, ठीक है। जैसे ही मैं इसको घुमाऊंगा, आप देखिए बल्ब आपको ऑन ऑफ ऑन ऑफ नज़र आ रहा है, क्या आ रहा है ना। चलिए, इसको मैं जैसे घुमाऊंगा, जितना ज़्यादा उतना ही ज़्यादा इसमें क्या रोशनी पैदा होगा, ठीक है। इसको आप आराम से भी अगर ऐसे घुमाओगे तो यह क्या करेगा, बिजली पैदा करता है। और हाँ, इससे जो बिजली पैदा हो रहा है वो 220 वोल्ट पैदा हो रहा है, तभी तो ये बल्ब क्या हो रहा है, जल जा रहा है। ऐसा नहीं आप समझना कि कुछ ऐसा वैसा कनेक्ट करके कुछ और जला दिया है मैंने, ठीक है। तो ये जैसे ऐसे आप इसका साउंड सुन सकते हो, ठीक है। जैसे देखो हल्का हल्का कर रहे हैं, हो रहा है ना, ठीक है। इसको सिंक्रोनस मोटर कहते हैं। ये 400 से 500 वोल्ट तक भी बिजली पैदा कर सकता है, इसमें यहाँ पर लिखा हुआ भी है, ठीक है। और एक चीज़, इसको आप ख़रीद भी सकते हो। उम्मीद करते हैं कि ये एक्सपेरिमेंट आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करते हुए जाना है। Bye bye.